राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, पूर्णिमा तिथि भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी को समर्पित है। यह भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा प्राप्त करने का बहुत ही खास दिन माना जाता है। इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करने से जीवन में खुशियां आती हैं और सभी परेशानियां खत्म हो जाती हैं। आज के दिन जिसे भगवान लक्ष्मी नारायण का आशीर्वाद प्राप्त हो जाता है, उसके जीवन में कभी भी आर्थिक संकट नहीं आता। भगवान लक्ष्मी नारायण के आशीर्वाद से घर परिवार सुख समृद्धि से भर जाता है। हर पूर्णिमा का अपना अलग महत्व होता है। सभी पूर्णिमा में माघ पूर्णिमा को बहुत खास माना जाता है। कहते हैं इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन कर स्नान दान करने से कई लाख गुना अधिक पुण्य फल मिलता है। आज के दिन भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी का पूजन तुलसी के पत्ते से करना चाहिए। हिंदू मान्यता के अनुसार तुलसी के पौधे में धन की देवी माँ लक्ष्मी का वास होता है। आज के दिन तुलसी के पत्ते से भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी का पूजन करने से घर में सुख समृद्धि आती है और जीवन की कई परेशानियां खत्म हो जाती हैं। आज के दिन घर में तुलसी का पौधा लगाना भी बहुत शुभ माना जाता है। कहते हैं ऐसा करने से वास्तु दोष दूर हो जाता है, आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से घर में धन की कमी नहीं रहती और घर में सुख शांति का वास होता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको तुलसी के पत्ते से करने वाले कुछ बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इन उपायों को करने से धन की देवी माँ लक्ष्मी धन की बरसात करती हैं और घर में धन धान्य के भंडार भर जाते हैं। घर में जो भी तकलीफ होती है, दुख होता है, वह हमेशा के लिए दूर हो जाता है। घर से दुख दरिद्रता का नाश हो जाता है। फूटी से फूटी किस्मत भी चमक जाती है और सभी कष्ट दूर होते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी, जय मां तुलसी जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं तुलसी के पत्ते के कुछ खास उपाय। उपाय जानने से पहले हम आपको बताते हैं ऐसे कौन से कार्य हैं जिन्हें पूर्णिमा के दिन भूल कर भी नहीं करना चाहिए। यह दिन माँ लक्ष्मी को समर्पित है, इसलिए इस दिन कुछ काम करने से बचना चाहिए, वरना माँ लक्ष्मी नाराज होकर घर से चली जाती हैं। पूर्णिमा के दिन देर तक नहीं सोना चाहिए। ऐसा करना दुर्भाग्य को पास बुलाने के समान है। साथ ही इस बात का ध्यान रखें कि घर में किसी भी प्रकार की कोई गंदगी ना हो, क्योंकि आज के दिन माँ लक्ष्मी अपने भक्तों के घर आती हैं। अगर घर में गंदगी होगी तो माँ लक्ष्मी वापस लौट जाएंगी, जिससे घर में गरीबी आ जाएगी। इसलिए माँ लक्ष्मी को अपने घर बुलाने के लिए आज के दिन घर की साफ सफाई का विशेष तौर पर ध्यान रखना चाहिए। पूर्णिमा के दिन स्नान का विशेष महत्व होता है, इसलिए सभी लोगों को आज के दिन स्नान अवश्य ही करना चाहिए। अगर पवित्र नदी पर ना जा सकें तो घर पर ही स्नान के जल में गंगा जल डालकर स्नान करें। जो लोग अस्वस्थ हैं, रोगी हैं, उन्हें भी आज के दिन नए कपड़े यानी कि साफ सुथरे कपड़े जरूर पहनने चाहिए। आज के दिन बाल, दाढ़ी या नाखून कटवाना वर्जित है। इससे माता लक्ष्मी क्रोधित हो सकती हैं और जीवन में धन संबंधी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। इस दिन तुलसी के पत्ते के कुछ खास उपाय जरूर करें।
भगवान विष्णु की पूजा में तुलसी के पत्ते का विशेष महत्व होता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार तुलसी के पत्ते के बिना भगवान विष्णु भोग को स्वीकार नहीं करते। शास्त्रों के अनुसार तुलसी जी में माँ लक्ष्मी का वास होता है। भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए, उनकी असीम कृपा प्राप्त करने के लिए तुलसी के पत्ते रखते हैं इस जगह। आपके सात पुश्तें भी करेंगी रुपए पैसों में राज। शास्त्रों के अनुसार तुलसी के पौधे को घर में लगाने से सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है और इसके साथ ही ये सिर्फ एक पौधा ही नहीं है, बल्कि इसके घर में होने से आपकी रूठी हुई किस्मत भी जाग सकती है। सुनने या देखने में ये एक साधारण सा पौधा लगता है, लेकिन इसमें बहुत सारे गुण और फायदे होते हैं। तुलसी जी को बहुत ही पवित्र और पूजनीय माना गया है। तुलसी जी भगवान विष्णु को अति प्रिय हैं। पूर्णिमा के दिन स्नान के पानी में गंगा जल मिलाकर उससे स्नान करें। स्नान करने के बाद स्वच्छ लाल रंग के वस्त्र धारण करें। इसके बाद अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। अब एक जल के पात्र में थोड़ा सा गंगा जल डालें और उसमें एक तुलसी का पत्ता डालें। अब इस जल को आप अपने मंदिर में रखें। इसके बाद भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी के पास भी कुछ तुलसी के पत्ते रखें। फिर भगवान जी के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं, एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं। भगवान जी को फल मिष्ठान का भोग लगाएं। भगवान जी को लाल रंग के कुमकुम से तिलक करें। इसके बाद भगवान श्री गणेश का पूजन करें। भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी का पूजन करें।
आज के दिन भगवान विष्णु जी के महामंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का कम से कम 108 बार जाप करें। पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु जी के पास तुलसी के पत्ते अवश्य ही रखने चाहिए। ऐसा करने से धन की देवी माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और घर में सदैव धन का भंडार भरा रहता है। मंत्र का जाप करने के बाद भगवान श्री गणेश की आरती करें, भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी की आरती करें। उसके बाद आपने जो मंदिर में जल का लोटा भर के रखा है, आप उस जल से आप अपने पूरे घर में छिड़काव करें। ध्यान रखें, अशुद्ध जगह जैसे कि बाथरूम या कचरा रखने का स्थान, वहां पर जल का छिड़काव ना करें और अपने परिवार के सभी सदस्यों के ऊपर भी जल का छिड़काव करें। इसके बाद इस जल को धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस जल का छिड़काव पूरे घर में करने से घर में सुख समृद्धि का आगमन होता है, पैसों की कमी दूर होती है, धन की देवी माँ लक्ष्मी जी की सदैव कृपा बनी रहती है। इसके अलावा आप तुलसी जी के पत्तों से एक अन्य उपाय भी कर सकते हैं। किसी कारण अगर आपको नींद नहीं आ रही है, घर में पैसों की कमी है, व्यापार में घाटा या जीवन में कलह हो, करियर में रुकावट आ रही हो, तो आप पूर्णिमा की रात को चार तुलसी के पत्ते लें, इन्हें पानी से धोकर अपने सिरहाने तकिए के नीचे रख लें। अब बिस्तर पर लेटकर आप भगवान श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी जी का ध्यान करें, तुलसी माँ का ध्यान करें और भगवान जी से अपनी सभी परेशानियों को दूर करने की प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के बाद आप इन तुलसी के पत्तों को अपने तकिए के नीचे रखकर सो जाएं। सुबह उठकर भगवान श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी जी को प्रणाम करें, तुलसी जी को प्रणाम करें। फिर इन चार पत्तों में से दो पत्ते लें और बिना चबाए इन पत्तों को खा लें। बाकी दो पत्तों को लाल कपड़े में लपेटकर आप अपनी जेब में रख लें या अपने पर्स में रख लें। आप अपनी तिजोरी में भी रख सकते हैं। आप व्यापारी हैं तो अपनी दुकान में गल्ले में यानी कि अपने धन रखने के स्थान पर इन पत्तों को रख दें। ऐसा माना जाता है तुलसी के पत्तों से हमेशा सकारात्मक तरंगें निकलती रहती हैं, जो कि आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होंगी। पूर्णिमा की रात को यह आसान सा उपाय करने से भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी की कृपा से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। घर में से पैसों की कमी दूर होती है, व्यापार में उन्नति आती है, करियर में आ रही रुकावटें दूर होती हैं और घर में शांति बनी रहती है।
दोस्तों, इस उपाय को करते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। महिलाएं पीरियड के दौरान यह उपाय ना करें, क्योंकि तुलसी जी पवित्र और पूजनीय हैं। महिलाओं को पीरियड के दौरान तुलसी जी को स्पर्श नहीं करना चाहिए। आप पूर्णिमा से एक दिन पहले भी तुलसी जी के पत्तों को तोड़कर रख सकते हैं। ध्यान रखें, आज के दिन काले रंग के वस्त्र धारण ना करें, क्योंकि काला रंग माँ लक्ष्मी को प्रिय नहीं है और पूर्णिमा के दिन धरती पर माँ लक्ष्मी जी आती हैं, इसलिए आज के दिन काले रंग के कपड़े ना पहनें। ब्रह्मचर्य का पालन करें और सात्विक भोजन ग्रहण करें। महिलाएं पीरियड के दौरान जल में गंगा जल डालकर स्नान ना करें। पूर्णिमा के दिन घर को किसी भी प्रकार से गंदा नहीं रखना चाहिए। गंदगी से घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। इस दिन नाखून ना काटें, बाल ना काटें, शेविंग आदि बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। पूर्णिमा के दिन घर के बुजुर्गों का अपमान कतई नहीं करना चाहिए। पूर्णिमा के दिन ही क्यों, अन्य दिन भी इससे बचना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो पितरों के क्रोध का सामना आपको करना पड़ सकता है। पूर्णिमा के दिन इन सभी बातों का विशेष ध्यान रखें। पूर्णिमा के दिन तुलसी के पत्ते के ये आसान सा उपाय करके आप भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न कर सकते हैं। तुलसी के पत्ते के ये आसान से उपाय से भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी की कृपा से धन संबंधी सभी समस्याएं दूर होती हैं। कार्यों में आ रही रुकावटें भी दूर होती हैं, बिगड़े काम बनने लगते हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें।
Thanks for Watching. Radhe Radhe.